Hello everyone, welcome to new video, अभी जो है Minecraft Pocket Edition का 1.20.40 वर्जन आ गिया है, जो कि Minecraft Pocket Edition को जावक के तरह बायने का कोशिस कर रहा है, तो आज हम लोग देखेंगे कि क्या क्या major changes हैं इसमें, so let's get started. तो यह जो अपडेट इसका नाम है Vanilla Parity और इसमें बहुत सारी changes है, तो पहले हम लोग gameplay changes के बारे में बात करते हैं, तो पहले अपडेट यह है कि respawn radius जो है, advanced setting में 10 तक कर दिया गया है, तो आप जब भी spawn होगे तो उसमें 10 radius रहेगा, उतना दूर तक spawn होगे, जब kill हो जो damage जो बोट को लगेगा, आपको नहीं लगेगा, और थर्ड अपडेट यह है कि अगर आप कोई भी mount से नीचे गिरते हो, जैसे कि एक horse होगे, अगर आप horse पे चड़के नीचे उतरते हो, तो उसका जो damage जो horse को होगा, और horse मर भी सकता है, फोर्थ अपडेट यह है कि goat का जो hawn होता है, उसको अगर आप बजाओगे तो वो 256 ब्लॉक तक जाएगा, उसका वाच, फिफ्थ अपडेट यह है कि बहुत बार के hud color जो होता है, उसको तुरह tweak किया गया, शिक्ष अपडेट यह है कि जब lava और water flow करता है, और mix होता है, उसका जो mechanics है, उसको जावा के त दिया गया है, रेंडमाइस, चाव एडिसन के तरह करने के लिए, सेकेंड अपडेट यह है कि जॉंबी फाइट विलेजर जो है, उनका अब करेक्ट भायोम ओवर ले रहेगा, ठर्ड अपडेट यह है कि विचेस जो है, अब कोई भी प्लेयर को 16 ब्लॉक से भी अटेक कर स सकते हैं, फूरथ अपडेट जानने से पहले, पहले का बात जानलो स्पहले कि पहले क्या होता था जब रहने का लोग पूराफ जाने का हुद यह हूँ हरा है, अब मिलने लगेगा, फिपड़ यह है, तो हो शुन होता है पूर पूह कि देख दो सुवाइब जगने के gap में नहीं spawn होंगे क्योंकि वो suffocate हो जाते हैं तो अब जो है वो सिर्फ 3 block के space में होंगे जहां पे वो रह पाए 7th update यह है कि अगर आप iron golem और suno golem को create करोगे तो उसमें effect देखने को मिलेगा उस effect का नाम है crumbling like particle effect 8th update यह है कि cartographer जो आपको exploration map trade के तरह दभी देंगे जब आप over world में होगे नेदर में होगे या फिर end में होगे तो नहीं मिलेगा उसके पाद आजाता है audio update पहला update यह है कि guardians होते हैं या elder guardians होते हैं वह एक flopping sound create करेंगे जब वो जमीन पे होंगे land पे second update यह है कि wither skeleton जो हते हैं उनका खूद का sound create कर दिया गया है third update यह है कि जब भी हम लोग wither skeleton को spawn करेंगे note block के उपर तो उनका भी अलग आवाज create कर दिया गया fourth update यह है कि जब भी हम लोग किसी को slash give करके कोई समान देंगे तो उसमें वही वाला audio आएगा जब हम लोग कोई block pick up करते हैं तब आता है तो दोनों जगा same audio रहेगा fifth update यह है कि जब भी कोई stray cats आप से food के लिए back करेंगे तो उनका भी एक अलग audio आएगा sixth update में bottle में कुछ changes लाए गया है जब हम लोग bottle को fill करेंगे water block से तो उसमें sound emit करेंगे जब हम लोग water को glass bottle से coldron में transfer करेंगे तो उसके लिए अलग sound आएगा और wise word सा अलग sound आएगा उसके बाद अगर हम लोग कोई glass bottle से कुछ drink करते हैं तो उसका भी अलग sound आएगा seventh update में water का splash sound में update किया गया है जो ambient sound player होता था जब हम लोग water को enter करते थे या exit करते थे वो तब ही होगा update जब हम लोग का जो actor मतलब player जो है उसका high level water के अंदर होगा या बाहर होगा यह जावा एडिशन को match करने के लिए किया गया है और splash sound जो हता था जम लोग water में enter करते थे उसको update कर दिया गया है जावा एडिशन के तरह बना दिया गया है ओके तो यही थे कुछ 1.20.40 के major updates अगर आपको यह वीडियो अचलेगा तो like कर देना और चैनल पर नोते तो subscribe करना मिलते हैं ऐसे किसी और next वीडियो में बाई